जी जनाब हैपी हुए निजे क्या आले है आपके अच्छा CPI डेटा आया है के अनड़ा कि उसके मताबिक मंत और नवंबर में 6.8% इंफलेशन हुई है जो के अभी भी अपवर ट्रेंड में है मंतली ट्रेंड के साब से 0.4% बड़ी है एस कंप्यूटी प्रिविएस मन लेकिन कर दो यह ली ट्रेंड लिखते है तो तो दो मेजर चीजें जिसमें इंफेशन को ड्राइफ किया है वह है फूट शेल्टर फूट की कॉस्ट अफ़ोर्स अक्रॉस अ और जो शल्टर कॉस्ट है वह mortgage interest कॉस्ट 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 बढ़ने की विएसे और रेंट्स बढ़ने की विएसे जो इंडेकस हाउज रिक Are अचा अब इससे होगा किया इससे होगा हिए है क्या इन छेकी नजर नगरह आ रहे है तो हमारा प्रेश दिए माला रिभाटर, जो अंधर टार। आप किल सबना में की बाटर के के सब्सक्राइबीनीअ का है। जो वो चार है बढ़ाना तो again they will most likely raise another rate hike in the month of January जो कि 25 January उनकी next meeting date है तो यह है situation मेरे भाई क्योंकि इंफलेशन जो है ना वो हलक में उनकी हड़ी की तरह फ़स गया है जितने भी center banks है दुनिया के और उनके लिए इसको नीचे लाना बहुत हुरी है इसको आप समझिये क्योंकि that is a reputation problem for them अगर वो inflation को control नहीं कर पाते nobody will trust them nobody will believe on their words तो उनकी reputation का सवाल है तो they will do whatever it takes to bring down inflation and they will do it at the cost of recession for sure but they don't care about recession वो उन्होंने अपने inflation लेके नीचे आनी है और उनके पास फिर बाकी दूसरे जादू की ट्रिक्स हैं जिसके बाद वो दुबारा से माकर को पाम कर सकते हैं खर तो ये थी न्यूस आज की आप बताईए आप लों के क्या लगता है क्या होने वाला है अपने कमेर्स में डाल के पनी राए करजाए कीजिए और आप लोगता आप लोगता है